Gaming industry में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो ये बोलते हैं कि free Fire गेम बहुत बेकार गेम है, Free Fire गेम से बेकार गेम कोई है ही नहीं। तो आज मैं इस चीज के बारे में बात करने वाला हूं और आपके मिसकंसेप्शन को थोड़ा सा दूर करूंगा और जो रियलिटी है उसके बारे में बात करूंगा कि Free Fire गेम आखिरकार इतना खराब क्यों है या अच्छा क्यों है, उसके बारे में बात करने वाला हूं। अब जैसा कि आपको पता है कि भारत में PUBG मोबाइल इंडिया नहीं आया है, PUBG मोबाइल ऑलरेडी बैन हो चुका है, किसी तरीके से लोग खेल रहे हैं। अब जो बच गया बैटल रॉयल का जो फेमस गेम है वो Free Fire है। और मैं आपको बता दूं PUBG से पहले से Free Fire चल रहा है और साथ-साथ में भी चल रहा है, लेकिन Free Fire इतनी पॉपुलैरिटी गेन नहीं कर पाया कुछ वजहों से। अब ये मैं अपने ओपिनियन बता रहा हूं। पहला कि उसके जो ग्राफिक्स हैं वो इतने रियलिस्टिक नहीं है। जो गेम का कॉन्सेप्ट है वो बहुत अच्छा है, लेकिन जो उसके ग्राफिक्स हैं वो इतने रियलिस्टिक लोगों को नहीं लगते। जो कैरेक्टर मूवमेंट है वो भी अच्छा नहीं लगता, गोलियों की आवाज़ और एम करने का जो भी है वो लोगों को पसंद नहीं आता। और उस गेम में काफ़ी ऐसी ऐसी चीज़ें हैं जो काफ़ी रियलिटी से लाइक दूर है, राइट। तो देखो भाई, गेम पसंद दो तरह के लोग करते हैं, लाइक दो तरह के गेम होते हैं। एक होते हैं जो कि बहुत रियलिटी पर बेस्ड होते हैं, जो वहाँ पर फिजिक्स इस्तेमाल हो रही है, जो भी गेम प्ले हो रहा है वो काफ़ी हद तक आप रियल ज़िंदगी से रिलेट कर सकते हैं, चाहे कैरेक्टर की मूवमेंट हो, चाहे वहाँ पर कोई भी आसपास की सराउंडिंग हो। एक गेम इस तरह का होता है जिसमें सब कुछ आर्टिफिशियल जैसा लगता है, फ्यूचरिस्टिक लगता है और ऐसी चीजें होती हैं जो असल जिंदगी में नहीं होती। अब मैं ये ओपि-, अपनी ओपिनियन शेयर कर रहा हूं। PUBG में आपने देखा होगा जो कैरेक्टर हैं वो काफ़ी असली, अ, उनकी जो मूवमेंट है वो काफ़ी अच्छी है, एम करने का, आसपास की सराउंडिंग, खेत, ट्रैक्टर और वहाँ पर जो घास का टेक्सचर है। अब ये थोड़ी सी फाइन डिटेल्स हैं जो कि एक गेम, अ, लवर या जिसने बहुत ज़्यादा गेमिंग में जिसको इंटरेस्ट है वो नोटिस करेगा इस चीज़ को। वहाँ पर खेत, पेड़, दीवारें, टूटी दीवारें, दरवाजे काफ़ी रियलिस्टिक दिखाए गए हैं। लेकिन ये जो चीज़ है Free Fire में वो नहीं दिखाई गई है। वहाँ पर अगर आप घास का टेक्सचर देखोगे या कैरेक्टर को देखोगे, कैरेक्टर के फेस को देखोगे तो वो काफ़ी एक जैसा ही लगता है, उसमें ज़्यादा बदलाव नहीं है। हालांकि अब वो चेंजेस देखने को मिल रहे हैं Free Fire में, बट वो रियलिस्टिक नहीं लगता। वहां पर लड़ते हुए आप बादल उठा सकते हो और एक दीवार लगा सकते हो। क्या असल जिंदगी में अगर आप गन फाइट कर रहे हैं तो क्या आप ऐसा कुछ करके एक दीवार खड़ी कर सकते हो? आप नहीं कर सकते हो। आप किसी भी जंगल में जाके किसी भी, आ, खुम्बी को तोड़ के खा सकते हो, कोई आपको कोई चेयर मिलेगी जंगल में जिसमें कोई नाच रहा होगा डीजे, ऐसा नहीं होता, राइट। बट ये गलत नहीं है, ऐसे गेम बहुत ज़्यादा चलते हैं, लेकिन इनका एक अलग फैन बेस होता है। यहाँ पर कोई भी गेम खराब नहीं है, ये बस डिपेंड करता है कि आपकी चॉइस कैसी है। और मैं आपको बताऊंगा कि free Fire से आप क्या-क्या कर सकते हो और गेमिंग इंडस्ट्री में क्या हो रहा है। शायद ही कोई ऐसा क्रिएटर होगा जो आपको ये बात खुलकर बताएगा, लेकिन मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। मैं खुद भी गेमर हूं, लेकिन फिर भी मैं आपको ये बात बताऊंगा। तो देखो, ये दो तरह के गेम होते हैं जिसमें थोड़ा सा रियलिस्टिक होता है होता है। तो यहां पर गेम दोनों ही अच्छे हैं। गन साउंड की बात कर लेते हैं तो हाँ, अगेन पबजी में गन साउंड काफ़ी रियलिस्टिक लगती है। वहाँ पर एक एक गन की जो गन साउंड है, आप उन गन को रियल में भी उसकी साउंड सुनोगे तो काफ़ी सिमिलर है। जैसे यूजी है, उजी है, तो यूजी की जो साउंड है वो बिल्कुल रैपिड है, ट्रrrr ऐसे चलती है वो, तो वो ऐसे चलती है। लेकिन वहाँ पर दूसरी साइड में देखा जाए तो काफ़ी you know अलग है। अब रियलिस्टिक की बात करें तो बाइक वहाँ पर देखने को मिली है, तो एक जैसी बाइक है, असली जैसी लगती है। यहाँ पर free Fire में जंगल में स्पोर्ट्स बाइक चल रही है। जंगल में स्पोर्ट्स बाइक कोई नहीं चलाता, स्पोर्ट्स बाइक कौन चलाता जंगल में, कोई नहीं चलाता। तो वो चीज़ है ध्यान देने वाली है। वहाँ पर एक कंपेनियन है और आप फ्लाई बोर्ड पे उड़ सकते हैं। जंगल में बोर्ड कहाँ से आया, अगेन वहाँ पर ड्रॉप आती है, ड्रोन्स आते, तो आप you get the idea, like आपको आइडिया मिल गया कि कैसे कैसे क्या है। तो लोगों की अलग अलग पसंद के कारण लोगों को ग्राफिक्स की वजह से वो पसंद नहीं है। दूसरी एक वजह और है कि लोगों को ये लगता है कि जो हमारा पबजी गया है, जो हमारा पबजी गया वो free Fire की वजह से गया है। ऐसा कुछ भी नहीं है, दो लोग अलग कंपनियां हैं यार, उसका कोई लेना देना नहीं है। बोला यार कंपटीशन में हटा दिया होगा, हमारा प्यारा गेम पबजी Free Fire ने हटाया, नहीं। अब जो पबजी लवर्स हैं उनका गेम नहीं बचा, तो जब वो लोग free Fire वालों को खेलते हुए देखते हैं तो उनको खराब लगता है कि यार हमारा गेम, मुझे भी खराब लगता है क्योंकि मैं पबजी प्लेयर हूं, मैं पबजी खेलता था ज़्यादा, तो हमें खराब लगता है कि यार हमारा गेम तो चला गया, इन लोगों का तो गेम ऐसे है। तो फिर हम पॉइंट्स ढूंढते हैं बोलने का कि तुम्हारे ग्राफिक्स खराब है, यार तुम्हारी गन ठीक नहीं चल रही, वो नहीं चल रही, वो नहीं चल रही, यार तुम्हारा तो अजीब सा है। और वाकई में जो मूवमेंट है वो थोड़ा रियलिस्टिक नहीं है। उसका ये मतलब नहीं है कि वो गेम खराब है, वो गेम अच्छा है। अब मैं आपको एक सीक्रेट बात बताता हूं जो कि इस वीडियो के बाद शायद सीक्रेट रहेगी नहीं। जितने भी स्ट्रीमर्स अभी नए आए हैं जो free Fire को स्ट्रीम कर रहे हैं, उनका चैनल ज्यादा तेजी से ग्रो कर रहा है, वो ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, वो ज्यादा सक्सेसफुल हो रहे हैं, क्योंकि free Fire गेम की डिमांड जैसा आपको लगता है कि नहीं होगी, ऐसा नहीं है। Free Fire गेम की डिमांड बहुत ज्यादा है, लोग देखना पसंद करते हैं। आप अगर रिकॉर्ड उठा के देखो, स्टैटिस्टिक्स उठा के देखो, तो free Fire में ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, क्योंकि यहां पर मैं free Fire की बुराई भी कर चुका हूं कि उसके ग्राफिक्स अच्छे नहीं है, मजा नहीं आता खेलने में। बट एक रियलिटी बता रहा हूं एज ए कंटेंट क्रिएटर। अगर आप एक कंटेंट क्रिएटर हैं और अगर आप free Fire को स्ट्रीम नहीं कर रहे हैं तो आप बहुत सारी चीजें मिस कर रहे हैं, क्योंकि इसकी भी ऑडियंस बहुत ज्यादा है। ये उन लोगों की पसंद है जिनके डिवाइसेस पबजी को हैंडल नहीं कर सकते थे।
ये उन लोगों की पसंद है जिन्होंने पबजी से अब Free Fire में स्विच कर लिया है। ये उन लोगों की पसंद है जो अभी भी इंडिया में लीगली टूर्नामेंट खेलना चाहते हैं, बिकॉज आपको पता है कि ई स्पोर्ट्स के जो टूर्नामेंट हैं वो Free Fire ही ऑर्गेनाइज करा रहा है, पबजी नहीं करा सकता बिकॉज वो ऑफिशियली बैन है। समझ गए आप मेरी बात को? तो it's just a game, hate ना करें आप इससे, खेलें। अगर पब्लिक को पसंद है, एक कंटेंट क्रिएटर के लिए क्या मैटर करता है, उसकी पर्सनल ओपिनियन तो मैटर करती है, बट ये भी मैटर करता है कि उसकी ऑडियंस क्या देखना चाहती है। स्टार्टिंग में मैंने ये गलती की थी, इसलिए मैं आप चाहता हूं कि जितने भी नए गेमिंग क्रिएटर्स हैं या जो भी गेमिंग करने वाले लोग हैं उस चीज़ को ध्यान में रखें कि आप अपनी पसंद का ध्यान रखें, लेकिन आप अपनी ऑडियंस के पसंद का भी ध्यान रखें। स्टार्टिंग में मैं ऐसी वीडियोस बनाता था जो मुझे पसंद थी, लाइक हार्डकोर टेक्नोलॉजी की वीडियोस और जो होती थी, लेकिन ऑडियंस को वो पसंद नहीं थी तो उस पर व्यूज़ नहीं आते थे। आजकल मैं उस चीज़ के बारे में बात करता हूँ जो ऑडियंस देखना चाहती है और मुझे भी वो बहुत इंटरेस्टिंग लगता है। तो आप इस अगर बैलेंस को चला के चलेंगे, लेके चलेंगे, तो आप चैनल को बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हो। गेमिंग में अगर करियर बनाना चाहते हो तो भी बना सकते हो, राइट। तो मैंने आपको बता दिया कि मेरी राय Free Fire के बारे में क्या है और किस तरह से लोगों की अलग अलग पसंद होती है गेम को लेकर। इसमें कोई भी बुराई नहीं है। अब तो डेट भी आ चुकी है फौजी गेम की, तो वो भी थोड़ा देखना है कि ये गेम कैसा है, क्या होता है, क्या नहीं होता है। तो अपने दिमाग को थोड़ा खुला रखो, चीज़ों को एक्सप्लोर करो, बिना किसी मतलब से किसी को भी हेट मत करो। खुद जाओ, एनालाइज करो, अच्छा लगता है तो अच्छी बात है, नहीं लगता है तो कोई बात नहीं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो चीज़ों को पसंद और नापसंद करते हैं और इसी तरीके से दुनिया चलती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल HACKING कोर्सेज है जो कि आसान भाषा में आपको इथिकल HACKING सिखा देंगे। HACKING में कल्चर, HACKING में अपना करियर बनाना चाहते हो, HACKING कल्चर को समझना चाहते हो और ये इथिकल हैकर्स कैसे काम करते हैं, ये HACKING कैसे होती है, अगर ये जानना चाहते हो टू नाइनटी नाइन रुपीज़ में मैं आपको हिंदी लैंग्वेज में सिखा दूंगा। डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और मुझे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। Thank you so much and good bye, keep playing.